हेलो एवरीवन, आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं continuous time Fourier series. Fourier series हम सारा कवर करेंगे, डिस्क्रीट वाला भी पोर्शन कवर करेंगे, ठीक है। और तो काफ़ी ये लंबी सीरीज़ होने वाली है, तो एक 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 करके मैं करूँगा, कवर करूँगा ताकि कन्फ्यूज़न न रहे। पहले एक्सपोनेंशियल का, देन साइन कोसाइन वाला, देन उसकी एम्पलीट्यूड एंगल फॉर्म जो होती है उसको कवर करेंगे, पार्सिवल थ्योरम को कवर करेंगे, आर एम एस वैल्यू, ये सब इसी में कवर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं continuous time Fourier series. पहले कंटिन्यूस के बारे में पढ़ेंगे। तो Fourier series क्या कहता है, अगर कोई भी सिग्नल हमारा, हमने कहा एक्स टी, अगर वो कंटिन्यूस है एंड पीरियोडिक है तो उसे हम Fourier series में लिख सकते हैं, ठीक है। Fourier series का मतलब हो गया आ, किसी सिग्नल को इनफाइनाइट टाइम्स इनफाइनाइट टर्म्स में साइन और कोसाइन के फॉर्म में लिखना, ठीक है। अगर कोई, पहला पढ़ेंगे हम, मैं यहाँ पे एक एक करके बताना शुरू करता हूँ। कॉम्प्लेक्स या एक्सपोनेंशियल, जिससे दो जगह इसका नाम कह सकते हैं, कॉम्प्लेक्स और एक्सपोनेंशियल Fourier series. तो ये क्या कहता है, अगर एक्स टी हमारा कोई एक्स टी सिग्नल है वो क्या पीरियोडिक है, पीरियोडिक मतलब अगर इस प्रॉपर्टी को फॉलो करता है कोई सिग्नल तो वो पीरियोडिक होता है, ठीक है। टी जो होता है क्या एक रियल वैल्यू होता है, ये ध्यान रखना, कभी भी कभी आ जाए तो टी जो होता है, एक कैपिटल टी जो होता है ये रियल वैल्यू होता है। अगर कोई सिग्नल इस प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है देन क्या होगा, उसे हम Fourier series रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं उसका। और Fourier series रिप्रेजेंटेशन जो होगा उसका हम इसको कैसे लिख सकते हैं, then X T is equals to summation k equals to minus infinity to plus infinity C K E की power j omega naught K T, ठीक है। कहना मतलब अगर कोई सिग्नल हमारा पीरियोडिक है तो हम उसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। के जो रिप्रेजेंट कर रहा है केवल इंटीजर्स वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। इसमें के जो वैल्यू लेगा इंटीजर्स वैल्यू लेगा। ओमेगा नोट हो गई उसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ठीक है। What is C, C K, इसके बारे में बात करेंगे। अब मैं यहाँ पे जो जो चीज़ है उसको लिख देता हूँ। के की, के जो होगा केवल K takes integer values only, K की जो वैल्यू होंगी केवल इंटीजर वैल्यू ही हम इसमें डालेंगे। अब इसमें जो के होगा वो क्या क्या रिप्रेजेंट करेगा, अगर के इक्वल्स टू जीरो है, ठीक है, वो बताएगा कांस्टेंट टर्म और डीसी टर्म।
कांस्टेंट टर्म या डीसी टर्म के बारे में वो बताएगा। जब हम के इक्वल्स टू जीरो लगाएंगे ना तो यहाँ पे सी जीरो हो जाएगा, ये फिर ई की पावर जीरो हो जाएगा यानी वन। तो सी जीरो जो बताता है वो क्या बताता है हमारा डीसी टर्म या कांस्टेंट टर्म को। जब के की वैल्यू देखो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी आ रही है, minus one and plus one होगा तो ये रिप्रेजेंट करेगा फर्स्ट हार्मोनिक को या कहो फंडामेंटल कंपोनेंट को। ये बताएगा इसके फंडामेंटल मतलब पहले वाले कंपोनेंट, ठीक है, फंडामेंटल कंपोनेंट को बताएगा ये। ऐसे कि equals to minus two and two क्या बताएंगे, सेकंड हार्मोनिक कंपोनेंट को बताएंगे, ठीक है। ये फंडामेंटल हार्मोनिक कंपोनेंट को बता रहा था, ये सेकंड हार्मोनिक को ऐसे ही। तो अगर ऐसे इस टाइप से चलता रहे के इक्वल्स टू माइनस एन और प्लस एन, ये क्या रिप्रेजेंट करेंगे, अगर मैं एन तक जा रहा हूं तो एंथ हार्मोनिक कंपोनेंट को बताएंगे ये, ठीक है। अब बात करते हैं सी के के बारे में। तो सी के क्या रिप्रेजेंट कर रहा, सी के जो बता रहा हमारा ये है Fourier series coefficient, ठीक है। सी के रिप्रेजेंट करता, अगर हम एक्सपोनेंशियल में पढ़ रहे हैं तो complex exponential Fourier series coefficient, ठीक है। तो इसे कॉम्प्लेक्स Fourier series coefficient कहते हैं, कॉम्प्लेक्स Fourier series coefficient को रिप्रेजेंट करता है ये, ठीक है। तो इस सी के की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, इसकी वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसी से ही तो काम चलेगा हमारा। सी के जो होता है हमारा, आप ध्यान से देखना, वो होता है वन अपॉन टी, टी मतलब पूरा पीरियड, उस पर वैल्यू निकालेंगे हम ओवर ए पीरियड, ठीक है। ये इंटीग्रल बता रहा है, ये इंटीग्रल जो वैल्यू लेंगे ना हम, एक पीरियड लेंगे। पीरियड देखो कहीं कोई से जहां पे भी आपको अच्छा लगता है वहां से तक का सेलेक्ट करना है, ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कहीं जीरो से ही लेना है या माइनस टी बाई टू या ऐसे लिखा रहता है बुक में, अपनी मर्जी है, जो सा भी जो भी पोर्शन पसंद आता है उसका पीरियड का उसी को लेना है इसमें, इसलिए मैंने एक कैपिटल टी लिखा है, ठीक है। एक्स टी ई की power minus j omega naught K T D T. Omega की ये ओमेगा नोट जो होता है वो होता है two pi upon capital T, ठीक है। यहाँ पे लिख लो ऐसे ही, ओमेगा नोट जो होता है two pi upon capital T.
तो सी के की वैल्यू निकाल लेंगे इंटीग्रल से, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखो, हमने जो इसका रिप्रेजेंटेशन लिखा एक्स टी तो हमारा कंटिन्यूअस था, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे एक्स टी जो आ रहा है हमारा डिस्क्रीट आ रहा है, ठीक है। तो हम क्या, क्या कह सकते हैं, टाइम, टाइम डोमेन में कंटिन्यूअस है और वो पीरियोडिक है, तो उस, उसे जब हम Fourier series रिप्रेजेंटेशन करेंगे, Fourier series रिप्रेजेंटेशन यानी, अ, फ्रीक्वेंसी डोमेन रिप्रेजेंटेशन, तो वो डिस्क्रीट एंड एपीरियोडिक आएगा। अब देखो ये एपीरियोडिक बन गया ना, तो इसका यहाँ पे लिखेंगे सिग्नल अगर एक्स टी है, नोट बना के लिखो यहाँ पे, एक्स टी क्या था हमारा, continuous and periodic. Fourier series representation जब करेंगे इसका, Fourier series रिप्रेजेंटेशन में क्या होगा, क्या देगा इसका Fourier series representation, X T जो होगा अब हमारा डिस्क्रीट हो जाएगा एंड नॉन पीरियडिक। डिस्क्रीट पहले कंटिन्यूअस था, अब डिस्क्रीट हो गया एंड नॉन पीरियोडिक। तो ये याद रखनी है बात, ठीक है। अब अगली चीज देखो, इसी तरह से अगर सी के हमारा, हमारा सी के, ये जो सी के है, अ, ये सॉरी एक्स टी है, अगर वो रियल वैल्यूड हो, अगर ए, हमारा X, X T real, signal है, देन क्या होगा, एक्स टी अगर हमारा रियल सिग्नल है देन हम उसे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सी के जो होगा if X T is real, अगर रियल सिग्नल है एक्स टी, देन सी के का जो रिप्ले, अ, रिप, वो होता है relation, C K is equals to होगा सी माइनस के का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, ठीक है। तो ये होता है इसका रिप्रेजेंटेशन, तो इसको याद रखना है बिल्कुल, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको, इसको और कैसे लिख सकते हैं, अगर c माइनस के की वैल्यू निकालनी हो तो क्या हो जाएगा, दोनों तरफ मैं कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ले लूंगा, इसे और कैसे लिख सकता हूँ, अगर मुझे बनाना हो तो सी के का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट किसके इक्वल आ जाएगा, सी माइनस के, के किस, किस सॉरी अंदर भी है, दो बार किस, किसी का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ले हुए तो वही नंबर मिल जाता है हमें। तो सी माइनस के को हम क्या लिख सकते हैं, सी के का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट। अगर X T real signal given है तभी ऐसा करेंगे, किसी भी सिग्नल के लिए नहीं, ठीक है। तो देखो ये ऐसा आएगा भी। अब मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, उसके थ्रू यह समझाने की कोशिश करता हूँ। एग्जाम्पल यहाँ से समझ आएगा।
अगर हमें कोई सिग्नल गिवन हो x t is equals to, मैंने मान लिया हमें गिवन है कोस स्क्वायर टी, ठीक है। एक बार ये गेट में क्वेश्चन आया था, इसका हमें Fourier series रिप्रेजेंटेशन करना था। तो वहाँ पे क्या किया, वहाँ पे ज़्यादा देखो आप इसका हम इसमें लगा के करेंगे देन इसमें करेंगे तो ये बहुत मुश्किल पड़ने वाला है। तो हम क्या करेंगे, एक बात यहाँ पे ध्यान से में रखो, जब भी हमारा एक्स टी साइन या कोसाइन की फॉर्म में दे रखा है, क्या एक्स या एक्स टी हमारा जब साइन और कोसाइन की फॉर्म में दे रखा है तो हम उसे ई की पावर जे में कन्वर्ट करेंगे सिंपल, ठीक है। अगर ई की पावर जे में नहीं कन्वर्ट करना तो देखो ई की पावर जे में कैसे कन्वर्ट करेंगे इसको, ये इसको मैं कोस स्क्वायर टी को क्या लिख सकता हूँ, one plus cos two t divide by two, यानी one by two plus one by two cos two t. Cos two t को मैं अगर मैं एक्सपोनेंशियल की फॉर्म में लिखता हूँ तो कैसे लिखूंगा, one by two plus one by two, कैसे लिखूंगा इसको, क्योंकि हम अभी एक्सपोनेंशियल Fourier series पढ़ रहे हैं ना, तो एक्सपोनेंशियल में चेंज करो, ई की पावर जे टू टी ऐसे लिखूंगा ना, प्लस ई की power minus j two t divide by two, ऐसे ही पढ़ते थे हम इसको। इसको अलग अलग कर लो, एक्स टी इक्वल्स टू कितना आ गया मेरा वन बाई टू, ये हो जाएगा वन बाई फोर ई की power j two t plus one by four e की power minus j two t, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ओरिजिनल सिग्नल में जाओ, यहाँ पे इसको हम लिख रहे हैं तो यहाँ से ओमेगा नोट की वैल्यू कितनी है, अगर मैं यहाँ से देखूं तो ओमेगा नोट यहाँ से मेरा कितना टू, ठीक है, टू रेडियन पर सेकेंड। तो इसको अगर मैं इसी फॉर्म में लिखूं, देखो इस वाले को मैं इस फॉर्म में लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, इस वाली में, तो वहीं से हम कंपेयर करके सी के की वैल्यू निकाल देंगे। तो एक्स टी इक्वल्स टू मेरा आ जाएगा one by two plus omega naught मेरी टू है, ई की power j omega naught, omega naught है मेरा टू, ओमेगा नोट के, के की वैल्यू कितनी है, अगर इसको मैं ऐसा ही रखना तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वन की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है, प्लस ऐसे ही इसको लिखना ई की पावर जे, फिर आता है ओमेगा नोट, ओमेगा नोट मेरा टू है, टू यहाँ पे भी है, फिर आता है के, के की वैल्यू अगर मुझे इसको सेम रखना है तो इस ये माइनस वन है, इसको मुझे ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा टी, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, अगर मैं यहाँ से कंपेयर करना शुरू करता हूँ, ये कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट टर्म यानी डीसी टर्म, वो क्या बताता है सी जीरो को, ठीक है, मैंने यहाँ पे पहले बताया था सी जीरो को बताता है वो।
तो यहाँ से मैं कंपेयर करके लिखूं तो यहाँ पे ये के की वैल्यू वन है, यहाँ के की वैल्यू माइनस वन है। के की वैल्यू प्लस वन और माइनस वन क्या बताते हैं मेरे फंडामेंटल कंपोनेंट को, ठीक है। फंडामेंटल में यानी के की वैल्यू वन हो जाएगी, ई की के की पावर ई की पावर जे ओमेगा नॉट टी और ई की power j omega naught minus one t, ठीक है, इस टाइप से ही लिखा हुआ है। तो यहाँ से मैं जब कंपेयर करके लिखूंगा तो जो मेरे वैल्यूज आएंगी क्या क्या आएंगी, सी नोट जो आया मेरा one by two, C one जो आया मेरा कितना आया वन बाई फोर, ये सी वन है, और ये सी माइनस वन भी कितना आया वन बाई फोर, ठीक है। तो मैं देखो मैंने प्रॉपर्टी बताई थी, जो अभी प्रॉपर्टी बताई थी सी के, अगर हमें सी के का पता है तो हम क्या कर सकते हैं, अगर वो क्या दे रखा हमारा सिग्नल रियल है तो हमारा मैंने सिग्नल रियल ही लिया था, ये रियल सिग्नल होता है कोस स्क्वायर टी, ठीक है। अगर ये रियल था तो मुझे क्या करनी थी, मैं सी वन की पता थी तो मैं C one C minus one की भी निकाल सकता था। देखो कैसे, इसका मैं दोनों तरफ कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ले लूँ फिर से, इसको ये कैसे लिख लूँगा मैं, इस टाइप से लिख सकता हूँ, मैंने बताया था दोनों तरफ ले लेते हैं। मुझे कि, किसकी पता है, सी वन की पता, तो के की जगह मैं वन डाल दूँ तो ये क्या आ जाएगा, C minus one is equal to C one का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, सी वन कितना आया one by four, one by four का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट क्या होगा वन बाई फोर, ठीक है। देखो मैंने कहा था दोनों बराबर आएंगे, यहाँ पे देखो बना बराबर आए जब एक्स टी रियल था, तो ऐसे प्रॉपर्टी लगा लगा के हम और भी निकाल सकते हैं, ठीक है। फिलहाल इस वाले सिग्नल में हमारे तीन ही हार्मोनिक प्रेजेंट होंगे, सी जीरो, सी वन और सी माइनस वन। तो हम तीन ही ये हमारे हार्मोनिक है, ठीक है। एक तो ये फंडामेंटल, एक ये डीसी वाला, ठीक है। तो ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया, आगे से इसको कंटिन्यू रखेंगे, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसको आगे कंप्लीट करेंगे।